हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, टेन मल्टीप्लाई वन हमारे पास इक्वल है इलेवन के। उसी तरह हमारे पास ट्वेंटी मल्टीप्लाई टू इक्वल है हमारे पास फोर्टी टू के, और तीसरे में हमारे पास थर्टी मल्टीप्लाई थ्री इक्वल है हमारे पास नाइन्टी थ्री के, और लास्ट में जाके हमें फाइंड क्या करना है, फोर्टी मल्टीप्लाई फोर किस चीज़ के इक्वल होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, टेन मल्टीप्लाई वन अगर हम करते हैं तो हमारे पास होता है टेन, और टेन में हमें प्लस करना है वन जो कि इक्वल होता है हमारे पास इलेवन। नेक्स्ट में हमारे पास ट्वेंटी मल्टीप्लाई टू जो कि होता है हमारे पास फोर्टी, फोर्टी में हमें प्लस करना है टू जो कि होगा हमारे पास फोर्टी टू, यानी कि हमें ये नंबर प्लस करने हैं मल्टीप्लाई करने के बाद। उसी तरह थर्ड में भी हम चेक कर लेते हैं, थर्टी मल्टीप्लाई थ्री जो होता है हमारे पास नाइन्टी, और हमें ये नंबर प्लस करना है थ्री जो कि होता है हमारे पास नाइन्टी थ्री। लास्ट में भी हमें ये सीक्वेंस फॉलो करना है। चलिए हम इसे सॉल्व करते हैं। फोर्टी मल्टीप्लाई फोर, फोर्टी मल्टीप्लाई जब हम करते हैं तो होता है हमारे पास वन सिक्सटी, और हमें प्लस करना है फोर को, मतलब हमारे पास क्या आएगा वन सिक्सटी फोर आएगा। तो जहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहे हैं वहाँ पे हमारे पास क्या आएगा वन सिक्सटी फोर आएगा। इस क्वेश्चन में सिंपली हमें पहले मल्टीप्लाई करना था इन जो टर्म आपको दिख रही है, उसके बाद हमें ये नंबर उसमें प्लस कर देने थे जो कि हमारे पास इक्वल हो रहे थे, राइट हैंड साइड के इक्वल हो रहे थे। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने पहले इसे को सॉल्व कर दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।